Hello friends, welcome back on Apex classes digital platform. मैं शीतल शर्मा, आपकी हिस्ट्री एजुकेटर। हम पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ का फोर्थ लेसन मुस्लिम आक्रमण, उद्देश्य और उसके प्रभाव। आज है इस लेसन का लास्ट टॉपिक हमारे पास में, शिवाजी और पेशवा पढ़ेंगे हम, ठीक है ना। लास्ट टॉपिक रह गया इस लेसन का हमारा, जल्दी से इसको कंप्लीट कर लेते हैं। शिवाजी, शिवाजी का परिचय सबसे पहले हम देखते हैं। परिचय में क्या याद रखना है? सबसे पहले शिवाजी के पिता कौन थे? शिवाजी के पिता पिता याद रखना है सबको, आपको माता पिता और उनका जन्म याद रखना है, ठीक है ना। तो शिवाजी के पिता थे शाहजी भोंसले, शाहजी भोंसले और जीजाबाई की संतान कौन थे? Shivaji. Okay, next most important question कई बार पूछा जाता है, शिवाजी का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो शिवाजी का जन्म हुआ, याद रखना है, 20 अप्रैल 1627 ईस्वी में। मोस्ट इंपोर्टेंट कई बार पूछा जाता है कि शिवाजी का जन्म कब और कहाँ हुआ। एक नंबर के क्वेश्चन में most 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 important question है, ठीक है ना। तो शिवाजी का जन्म हुआ 20 अप्रैल 1627 ईस्वी में। कहाँ हुआ? शिवनेरी दुर्ग में, पूना के, महाराष्ट्र में, पूना के शिवनेरी दुर्ग की पहाड़ियों में, शिवनेरी दुर्ग में हुआ। ओके, याद आ जाएगा आपको। नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है कि शाहजी भोंसले से इनकी बनती नहीं थी, तो जीजाबाई और शिवाजी दोनों साथ में रहते थे, ठीक है ना। अपनी माता के साथ में इनका जीवन लालन पालन वगैरह सब इनकी माता ने ही किया था, ठीक है। तो इनका लालन पालन एक तो किया इनकी माता जीजाबाई ने, और दूसरे इनके संरक्षक जो थे वो कौन थे? दादा कोंडदेव। अब ये दादा कोंडदेव जो है ना, वो दादा नहीं है, महाराष्ट्र में जैसे जो बड़ा भाई वगैरह होता है उसके आगे दादा लगाया जाता है, ठीक है ना। तो दादा कोंडदेव जो थे इनके संरक्षक थे। इनके लालन पालन में ही, दोनों के लालन पालन में एक ऐसी जो भी शिक्षा है, राजनीतिक शिक्षा, धार्मिक शिक्षा, सारी शिक्षाएं जो है वो शिवाजी को इन दोनों के द्वारा मिली थी। तो जीजाबाई और कोंडदेव के संरक्षण में इन्होंने अपना पूरा जीवन व्यतीत कर दिया था। नेक्स्ट जो आपको इनके परिचय में चीज याद रखनी है वो ये चीज याद रखनी है कि शिवाजी का जन्म एक तो ये ध्यान रखना है शिवनेरी दुर्ग की पहाड़ियों में, पूना महाराष्ट्र में आपको ध्यान रखना है। संरक्षक आपसे जो पूछा जाता है जीजाबाई और कोंडदेव के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं बीजापुर के विरुद्ध सैन्य अभियान। अगर आपसे पूछा जाए शिवाजी का पहला अभियान, ठीक है, शिवाजी का प्रथम अभियान जो था वह किसके विरुद्ध हुआ था? इनका प्रथम अभियान हुआ था बीजापुर के विरुद्ध। ओके, अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, बीजापुर अगर आपसे पूछा जाए मैप में तो बीजापुर आप कहाँ भरेंगे? कर्नाटक में। कहाँ भरेंगे? कर्नाटक में भरेंगे बीजापुर, ठीक है। तो शिवाजी का प्रथम अभियान जो था वह किसके विरुद्ध था? बीजापुर के विरुद्ध था, कर्नाटक के विरुद्ध था। ओके, अब यहाँ पर ये ध्यान रखनी है, ये अभियान जो है ये कब हुआ था? 1646 ईस्वी में। ओके, ये याद रखना है। नेक्स्ट आपको याद रखना है, बीजापुर का शासक उस समय कौन था? आदिल शाह। कौन था? मोहम्मद आदिल शाह। याद आ जाएगा। सबसे पहली चीज तो आपको ये याद रखनी है कि शिवाजी का प्रथम अभियान है किसके विरुद्ध होगा? शिवाजी का प्रथम अभियान होगा कर्नाटक बीजापुर के विरुद्ध होगा। वहां का शासक कौन था? वहां का शासक है मोहम्मद आदिल शाह, वहां का शासक है। आदिल शाह जो है काफी उम्र हो चुकी है, बीमार रहता है, इस वजह से उसका शासन में, राज प्रबंध में पूरी तरह से सहयोग नहीं हो पाता है, पूरा ध्यान नहीं दे पाता है। और इस अव्यवस्था का लाभ कौन उठाते हैं? शिवाजी। और 1646 ईस्वी में वह बीजापुर के एक महत्वपूर्ण दुर्ग तोरण दुर्ग पर आक्रमण कर देता है, तोरण किले या तोरण दुर्ग पर, ठीक है ना। बीजापुर का है ये तोरण दुर्ग, इस पर आक्रमण करके यहाँ पर अधिकार कर लेते हैं। किसके द्वारा अधिकार होता है? शिवाजी के द्वारा यहाँ अधिकार कर लिया जाता है। और ऐसा कहा जाता है यहाँ से लगभग 2 लाख हूण का खजाना मिलता है। हूण जो है वो पैसे की इकाई है वहां की मापने की, ठीक है ना। 2 लाख हूण का खजाना उनके हाथ लगता है और इस खजाने से वह क्या करते हैं? अपनी सेना का निर्माण करते हैं, एक बड़ी सेना का निर्माण करते हैं। किसके विरुद्ध? अन्य अभियानों के विरुद्ध, मुगलों के विरुद्ध, ठीक है ना। अपने साम्राज्य विस्तार के लिए एक सेना का निर्माण किया जाता है। अब इस व्यवस्था ये जब आक्रमण कर लिया जाता है, धीरे धीरे उसकी शक्ति बढ़ने लग जाती है, क्योंकि शिवाजी के द्वारा आदिल शाह के काफी विश्वास पात्र व्यक्ति भी उनको वह धन का लालच देकर अपनी ओर मिला लेता है। तो धीरे धीरे शिवाजी की शक्तियां बढ़ती जाती है। ऐसे में आदिल शाह बहुत ज्यादा भयभीत हो जाता है कि शिवाजी पूरे कर्नाटक पर अधिकार कर लेगा। इसके लिए उसको एक ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता होती है जो शिवाजी को युद्ध में हरा सके। इसके लिए वह किस व्यक्ति को चुनता है? पहले तो सभी व्यक्ति मना कर देते, एक व्यक्ति तैयार हो जाता है शिवाजी के विरुद्ध जाने के लिए। वह कौन है? उसका प्रमुख सेनापति। उस प्रमुख सेनापति का नाम याद रखना है अफजल खान। कौन है? अफजल खान। अफजल खान जो है वो ये कहता है कि वह शिवाजी के विरुद्ध युद्ध करने के लिए तैयार है, वो उसको बंदी बना के लाएगा, उसको पराजित करके आ जाएगा, ठीक है ना। अफजल खान क्या करता है? कूटनीति का सहारा लेता है और शिवाजी के पास में अपने एक व्यक्ति को भिजवाता है जिसका नाम है कृष्णजी भास्कर। किसको भिजवाता है? कृष्णजी भास्कर को भिजवाता है कि भाई हम आपके साथ में संधि करना चाहते हैं, शिवाजी के साथ, शिवाजी के साथ में हम संधि करना चाहते हैं। ये उसकी कूटनीति थी। बाकी वो अफजल खान क्या था, उसकी एक चालाकी होती, वो उसको मिलकर शिवाजी को मारना चाहता है, ठीक है। तो अफजल खान जो है कृष्ण जी भास्कर को दूत बनाकर भेजते हैं किसके पास में? शिवाजी के पास में।
शिवाजी को इस कूटनीति के बारे में पहले से ही जानकारी लग जाती है, इसलिए वो पूरी सुरक्षा के साथ में अफजल खां के साथ में सामने उपस्थित होते हैं। कब की बात है? सोलह सौ उनसाठ ईस्वी में अफजल खां जो है वह दोनों किससे मिलेंगे? अफजल खां और शिवाजी जो है वह दोनों आपस में मिलेंगे संधि की बातचीत के हिसाब से। इसमें अफजल खां जो है वह शिवाजी से गले लगते हुए उनकी गर्दन दबोचने में लग रहा होता है। उसी समय शिवाजी क्या करते हैं, उनके लोहे का कवच पहना हुआ होता है और बाघनख, बाघ के शेर के जो नाखून होते हैं उनके पहने होते हैं और एक कटार उनके हाथ में होती है, ठीक है ना। तो अफजल खां आक्रमण करे उससे पहले ही शिवाजी क्या है, बाघनख से उसको चीर देते हैं और यहाँ पर अफजल खां जो है वह मारा जाता है। ओके, तो ये यहाँ पर बीजापुर का विरोध कंप्लीट हो गया। बीजापुर के लगभग आ काफी सारे क्षेत्रों पर किसका अधिकार हो गया? यहाँ पर शिवाजी का अधिकार हो जाता है। मोहम्मद आदिल शाह है वह कुछ नहीं कर पाता है, ठीक है। नेक्स्ट अभियान अपन पढ़ते हैं शिवाजी और मुगल। शिवाजी और मुगल में आपको ध्यान रखना है कि जिस समय मराठा के संस्थापक शिवाजी थे उस समय मुगल शासक कौन था? औरंगजेब। कौन था मुगल शासक? औरंगजेब था। ओके, अब औरंगजेब भी शिवाजी की बढ़ती हुई शक्तियों से परेशान है। इसके लिए दक्षिण का क्षेत्र है शिवाजी का पूरा, इसके लिए औरंगजेब क्या करता है, दक्षिण में सूबेदार बनाकर भेजता है। किसको? अपने मामा शाइस्ता खान को। किसको भेजता है? शाइस्ता खान को भेजता है कि वह शिवाजी की बढ़ती हुई शक्ति को रोके, ठीक है ना, उसका जो विस्तार बढ़ता जा रहा है उसकी शक्ति का दमन करे, उसको रोके। शाइस्ता क्या क्या करता है, शाइस्ता खान जो है वह दक्षिण का एक प्रमुख क्षेत्र जो है पूना, पूना पर क्या कर लेता है, अधिकार कर लेता है। शाइस्ता क्या कर लेगा, पूना पर अधिकार कर लेगा। और पूना पर अधिकार कहाँ करेगा वह, जहां पर शिवनेरी दुर्ग में, जहां पर शिवाजी का पूरा बचपन बीता है, ठीक है ना, उस शिवनेरी दुर्ग पर अपना शासन स्थापित कर लेगा और यहाँ से शिवाजी के विरुद्ध षड्यंत्र करना शुरू हो जाता है, योजना बनाना शुरू कर देता है। जब शिवाजी को इस बात का पता चलता है, शिवनेरी दुर्ग से पूरा लालन पालन ही वही हुआ है तो पूरी जगह से वो अवगत अच्छी तरीके से। अब क्या करेंगे शिवाजी जो है वह शाइस्ता खां के विरुद्ध अभियान करेंगे। क्या करेंगे? शाइस्ता खां के विरुद्ध अभियान करेंगे। तो ये अभियान होगा सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में शिवाजी जो है वह अपने लगभग 400-500 सैनिकों को लेकर किसके विरुद्ध जाएंगे? शाइस्ता खां के विरुद्ध जाएंगे, ठीक है ना। अंधेरे का समय होता है, शिवाजी जिसमें शाइस्ता खां पर आक्रमण करते हैं उस समय शाइस्ता खां जो है वह भागने में सफल हो जाता है। ऐसा कहा जाता है कि उसकी तीन उंगलियां जिसमें वो भाग रहा था उसकी तीन उंगलियां पर वार कर दिया जाता है शिवाजी के द्वारा, वो उसकी तीन उंगलियां जो है वह कट जाती है। लेकिन इसके अलावा शाइस्ता खां के एक पुत्र और उसकी छह पत्नियां जो है वह इसमें मारी जाती है। इस जो आक्रमण जिस समय होता है शिवाजी के सैनिकों द्वारा, उसमें उसके पुत्र और छह पत्नियां जो है ये तो मारे जाएंगे और शाइस्ता खां यहाँ से जान बचाकर भाग जाएगा। अब जब यहाँ से शाइस्ता खां भाग जाएगा तो कौन नाराज हो जाएगा? औरंगजेब शाइस्ता खां से नाराज हो जाएगा और शाइस्ता खां को पूना से हटाकर कहाँ भेज देगा? बंगाल भेज देगा कि भाई ये शिवाजी को रोकने में सफल नहीं हुआ तो इसको कहाँ भेज दिया जाएगा? बंगाल भेज देगा। कौन? औरंगजेब। ठीक है, अब औरंगजेब को चाहिए कि भाई कैसे भी करके शिवाजी का तो दमन करना ही है, तो शाइस्ता खां के बाद में पहला तो भेजा है दक्षिण का सूबेदार बनाकर शाइस्ता खां को। जब शाइस्ता खां इसमें सफल नहीं हो पाता है तो शिवाजी के द्वारा किसको भेजा जाता है? अपने पुत्र मुअज्जम को भेजा जाता है। मुअज्जम भी इसमें सफल नहीं हो पाता है तो तीसरा किसको भेजा जाता है? मारवाड़ के शासक जसवंत सिंह, जो अपने पिछली बार पढ़ा था, पढ़ा था वीर दुर्गादास राठौड़ ने, पढ़ा था राठौड़ में, उसे वही जसवंत सिंह ही है। मारवाड़ के राजा जो जसवंत सिंह को भेजता है किसके पास में? शिवाजी के पास में। लेकिन इन दोनों में सफलता नहीं मिलती है। अब औरंगजेब को एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जो कूटनीतिक दूरदर्शिता को अपनाते हुए चालाक व्यक्ति ऐसा चाहिए जो कि शिवाजी को बंदी बनाने में सफल हो सके, उसको अधीन कर सके। इसके लिए एक कूटनीति कौन मिलता है उसको? आमेर के राजा, आमेर के मिर्जा राजा जयसिंह। कौन मिलता है? आमेर के जो शासक है मिर्जा जयसिंह जो है, मिर्जा राजा जयसिंह, वो इनको मिल जाते हैं आमेर के मिर्जा राजा जयसिंह। औरंगजेब के द्वारा जयसिंह को भेजा जाता है किसके विरुद्ध? शिवाजी के विरुद्ध भेजा जाएगा। मिर्जा राजा जयसिंह जो है बहुत ही कूटनीति से कुछ मराठा सरदारों को, मराठा लोगों को धन देकर अपनी ओर मिलाना शुरू करेगा और धीरे धीरे करके मिर्जा राजा जयसिंह जो है वो पुरंदर के दुर्ग को घेर लेगा, पुरंदर किले को घेर लेगा, जहां पर शिवाजी का पूरा परिवार रह रहा है अभी, ठीक है ना। तो पुरंदर के किले को चारों तरफ से घेर लिया जाएगा। अब शिवाजी के पास कोई उपाय नहीं है, उसको दुर्ग से बाहर निकलना पड़ता है अपने परिवार की जान बचाने के लिए, और दोनों के मध्य एक संधि हो जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संधि बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पूछी जाती है। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सी संधि होगी? पुरंदर की संधि। कई बार पूछा जाता है पुरंदर की संधि कब और किसके बीच हुई और इसकी प्रमुख शर्तें क्या थी। तो पुरंदर की संधि होगी चौदह सौ पैंसठ, सॉरी सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, किस किस के बीच? मिर्जा राजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य। अब इस संधि की प्रमुख शर्तें, इस संधि की प्रमुख शर्तों में सबसे पहले मराठों के पास जो पैंतीस दुर्ग थे, उन पैंतीस दुर्ग में से तेईस दुर्ग मुगलों को देने पड़े। तेईस दुर्ग किसको देने पड़े? मुगलों को देने पड़े। दूसरा, शिवाजी के पुत्र जो है संभाजी, इनको मुगल दरबार में रहना पड़ा, मुगल दरबार में सेवाएं देनी पड़ी संभाजी को।
मुगल दरबार में सेवा देना पड़ी। तीसरी जो शर्त थी, ऐसा कहा जाता है कि शिवाजी को दरबार में उपस्थित होने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा मुगल दरबार में, ठीक है ना। शिवाजी को दरबार में आने को बाध्य नहीं किया जाएगा। लेकिन कुछ समय बाद ही जसवंत सिंह जो है वह मराठों के साथ भी अच्छी मित्रता रखता है और मुगलों के साथ भी अच्छी मित्रता रखता है। इसलिए सोलह ईस्वी में ही, कब की बात है? सोलह ईस्वी में है ना, सोलह ईस्वी में जसवंत सिंह जो है वह जसवंत सिंह के द्वारा शिवाजी को कहाँ उपस्थित किया जाता है? मुगल दरबार में। शिवाजी को मुगल दरबार में बुलाया जाता है। अब शिवाजी जब यह मुगल दरबार में उपस्थित होते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा अपमानित किया जाता है, उनको ऐसा लगता है कि उनकी काफ़ी सारी बहुत ज़्यादा इंसल्ट हो रही है। इससे शिवाजी क्या करते हैं, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में मुगल दरबार से वहां से भाग जाते हैं और जसवंत सिंह के पुत्र के वहां आमेर में, जयपुर में वहां पर शरण लेते हैं, उनके वहां भवन में चले जाते हैं। लेकिन जब ये बात औरंगजेब को पता चलती है कि वह दरबार में से निकल के गए तो उनको लगता है कि उन्होंने मुगलों की इंसल्ट की है। ऐसे में क्या है, औरंगजेब आदेश देता है और शिवाजी और इनके पुत्र संभाजी को आमेर भवन में बंदी बना लिया जाता है। कहाँ बना लिया जाता है? आमेर भवन में बंदी बना लिया जाएगा दोनों बाप बेटे को, ठीक है ना। अब यहाँ पर भी शिवाजी जो है वह चाल चलेंगे, कूटनीतिक चाल चलेंगे और यहाँ से बाप और बेटा शिवाजी और संभाजी जो दोनों आमेर भवन से सुरक्षित भाग जाएंगे, ठीक है ना। यहाँ से सुरक्षित भागने के बाद, यहाँ से सुरक्षित भागने में सफल हो जाएंगे। यहाँ से भागने के बाद क्या करेंगे, वह वापस मुगलों के क्षेत्रों पर अधिकार करना शुरू कर देंगे। सूरत क्षेत्र को लूटेंगे, वहां से अपना धन लेंगे और अपनी सेना का विस्तार करेंगे। अब धीरे धीरे क्या है, औरंगजेब जो है वो मुगल सूबेदार किसे नियुक्त करता है? अपने पुत्र मुअज्जम को। अब मुअज्जम जो है थोड़ा आलसी किस्म का है। मुअज्जम जसवंत सिंह की है, मुअज्जम से भी ठीक बन रही है और शिवाजी से भी अच्छी बन रही है। तो अब ऐसे में जब युद्ध का दौर चल रहा है तो उस युद्ध को शांत करने के लिए जसवंत सिंह की मध्यस्थता से मुगल और मराठा एक संधि हो जाएगी। जसवंत सिंह की मध्यस्थता से कौन सी संधि होगी? मुगल मराठा संधि हो जाएगी। और इस संधि के तहत एक महत्वपूर्ण चीज आपको ध्यान रखनी है, क्या है कि इस संधि के तहत औरंगजेब जो है खुद वह शिवाजी को राजा की उपाधि देगा।
ठीक है ना, किसको देगा? शिवाजी को। कौन देगा? औरंगजेब देगा, ठीक है ना, याद रखनी ये चीज आपको। इसके बाद में शुरुआत में तो थोड़ी शांति बनी रहती है, लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि इस संधि की जो शर्तें होती है कि भाई मुगल मराठों के क्षेत्र में प्रवेश नहीं करेंगे, लेकिन इस संधि की अवहेलना करना शुरू कर देता है औरंगजेब और धीरे धीरे मराठों के क्षेत्र पर अधिकार करना वापस शुरू कर देता है। तो जब ये बात शिवाजी को पता चलती है तो शिवाजी भी क्या करते हैं, वापस अपने क्षेत्र को प्राप्त करना शुरू कर देते हैं। जो दुर्ग मुगलों के अधीन चले गए थे उन दुर्गों को वापस प्राप्त करने की कोशिश करने लग जाते हैं। सूरत पर पुनः आक्रमण करके उसको लूट लिया जाता है और अपनी सेना का विस्तार करना प्रारंभ कर दिया जाता है। ओके, अब इस युद्ध के बाद हम पढ़ते हैं शिवाजी का राज्याभिषेक। मोस्ट इंपोर्टेंट इसमें एक या दो चीजें याद रखनी आपको जो पूछी जाती है। सबसे पहला पूछा जाता है कि शिवाजी का राज्याभिषेक किस स्थान पर हुआ था, तो ये हुआ था रायगढ़ दुर्ग में। हमने पढ़ा था कि जिसका इन्होंने मरम्मत करके उस दुर्ग का नाम दिया था, ठीक है ना। तो स्थान क्या है, रायगढ़ दुर्ग में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है वो है कि शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था, ठीक है ना। तो शिवाजी का राज्याभिषेक समय अगर पूछे तो शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था वह हुआ था जून 1674 ईस्वी में। कब हुआ था? जून 1674 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट अगर पूछें कि किस ब्राह्मण की शरण में किस ब्राह्मण के द्वारा उनका राज्याभिषेक किया गया था, तो आपको ध्यान रखना है वो ब्राह्मण थे, बनारस के ब्राह्मण थे जिनका नाम था गंगा भट्ट। बनारस के गंगा भट्ट, बनारस के गंगा भट्ट जो थे उनके द्वारा शिवाजी का राज्याभिषेक किया गया और राज्याभिषेक के बाद ही उन्होंने उपाधियां प्राप्त की। तीन उपाधियां ली। कौन कौन सी? सबसे पहले उन्होंने उपाधि धारण की छत्रपति की। कौन सी उपाधि धारण की? सबसे पहली उपाधि, पहली उपाधि उनकी याद रखनी है, उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की। दूसरी है हिंदू धर्मोद्धारक, हिंदू धर्म का उद्धार करने वाला, हिंदू धर्मोद्धारक। ओके, हिंदू धर्म का उद्धार करने वाला, इस पे अपन अलग से टॉपिक पढ़ेंगे, हिंदू धर्म का, हिंदू स्वराज्य का। और लास्ट जो उन्होंने उपाधि धारण की थी वह थी गौ ब्राह्मण प्रतिपालक, यानी गाँव की गाँव गायों की रक्षा करने वाला, गौ ब्राह्मण प्रतिपालक। शिवाजी भी ब्राह्मण ही थे ना, तो गौ ब्राह्मण प्रतिपालक, ये तीन उपाधियां जो है वो उन्होंने अपने राज्यारोहण के बाद में स्वीकार की थी। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो आते हैं इस आपके इसमें यही चीज आती है आपकी, ये ध्यान रखनी है। ओके, अब इसके चीज में हम इसी में याद कर लेते हैं उनकी मृत्यु भी, कि यहाँ पर सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में उनका राज्याभिषेक तो हो जाएगा, ठीक है ना, लेकिन अब आप दूसरी तरफ क्या है कि शिवाजी का पुत्र जो है संभाजी, जो कि मुगल द्वारा सेवाएं दे रहा था, वो पूरी तरह से किसके अधीन हो जाएगा, मुगलों की शरण में चला जाएगा और मराठों के विरुद्ध हो जाएगा, ठीक है ना, मुगलों की शरण में चला जाएगा।
अब उत्तराधिकारी तो संभाजी बनना चाहिए, लेकिन उसकी जो अन्य पत्नी है वह राजा राम को उत्तराधिकारी बनाने के लिए संघर्ष हो रहा है। राजा राम को उत्तराधिकारी बनाने के लिए षड्यंत्र रचा जा रहा है। उसकी पत्नी वगैरह जो है वो चाह रही है, राजा राम की जो माँ है वो चाह रही है कि राजा राम उत्तराधिकारी बने। तो ऐसी स्थिति में शिवाजी बीमार हो जाते हैं और बीमारी के कारण इन सारी चिंताओं में पूरा समय जो उनकी चिंताओं में व्यतीत होगा और इस चिंताओं के रहते हुए 1680 ईस्वी में उनकी मृत्यु हो जाएगी। ओके, ये चीज आपको ध्यान रखनी मोस्ट इंपोर्टेंट जो आपसे पूछी जाती है।
सब्सक्राइब करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.